है गाइस तो कैसे आप सब लोग होप सो सब लोग बढ़िया होंगे आज इस वीडियो में हम लोग मिली बॉबी ब्राउन के बारे में बात करने वाले लेकिन आज इस वीडियो में हम लोग अपकमिंग टीवी सो मुवी सीरीज उसके बारे में बात करने वाले कि क्या हो सकता है अपकमिंग हम लोग किस मुवी में या फिर किस टीवी सीरीज में या फिर किस वेब सीरीज में हम लोग उनको देख पाएंगे ठीक है तो चलिए तो यहाँ पर मैं Inola Homes के बारे में बात कर रहा हूँ तो Inola Homes के बारे में थोड़ी बहुत बात आपको बता देता हूँ ताकि आपको थोड़ा concept clear रहे तो Inola Homes, Sirlog Homes की बहन है छोटी सी 14 एर्थ ओल्ड एक छोटी सी बहन है और वैसे मैं बात करूँ तो family में दो brother और एक sister है जिसको मैं पहले बता देता हूँ कि कौन कौन है तो यहाँ पर Sherlock Holmes सबसे elder brother है और उसके बाद जो छोटा brother है उसका नाम है Minecraft Holmes, microphone जो एक detective है और Sherlock Holmes के साथ ही काम करता है और दूसरी बात की 14 years की old उसकी एक बहन है जिसका नाम है Enola Holmes तो अब हम बात करते है Enola Holmes के बारे में अगर तुमने 80's में अगर Sherlock Holmes की series जो टीवी सो कहके लाता था तो अगर आपने वो देखा है तो मेरे ख्याल से आपको बताने की ज़रूरत नहीं कौन Enola Holmes है और अगर आप अभी 2009 से अगर आपने Sherlock Holmes नाम सुना है वैल जो रोबर्ट डाउनी जूनियर Sherlock Holmes का रूलनी भार रहे थे अगर आपने वो देखे तो मेरे ख्याल से आपको कोई आइडिया नहीं होगा की कौन Enola Holmes है लेकिन आज इस वीडियो में हम लोग उसके बारे में बात करने वाले बिकोज आज इस वीडियो में हम लोग मिली Bobby Brown के बारे में बात कर रहे तो यहाँ पर अगर मैं स्टोरी के बात करूँ तो यह जो Enola Holmes है वो अपने मॉम के साथ रह रही थी और अच्छानक से उनकी जो मॉम है वो कहीं घायप हो जाती है एक मिश्टरियर्स तरीके से उनकी जो मॉम होती है वो घायप हो जाती है और Enola Holmes एकदम अकेली हो जाती है विकोज अफ की जो हमारा Sherlock Holmes है और जो Mycroft जो Holmes है वो लोग डिटेक्टिव है लंडन में और यह किसी और जगा रहर है अब जो Enola Holmes अभी 14 years old है तो वो अभी स्कूलिंग कर रही है और यहाँ पर जो हमारा Sherlock Holmes है वो उनको यह कहता है कि आपको अभी स्कूलिंग करनी चाहिए अब क्या होता है कि परिवार में सब लोग डिटेक्टिव है तो भाई जैसा वातावरन ऐसे लोग तो वो जो Enola Holmes होती है वो स्कूल से निकल कर एक डिटेक्टिव बन जाती है और Sherlock Holmes और Mycroft Holmes को पता भी नहीं चलता ठीक है और यहाँ पर Enola Holmes मुवी में Sherlock Holmes का रोल हमारे Kenry Hevel निपाने वाल है तो आपके दिमाग में यह question आया होगा कि Sherlock 1, Sherlock 2 और Sherlock Holmes 3 यह तीनों मुवी में Sherlock Holmes का रोल हमारे Robert Downey Jr. निपाने निपाने है तो क्या यह दोनों अलग-अलग है वेल मैं आपको थोड़ा बहुत clarify कर देता हूँ कि यहाँ पर जो यह Enola Holmes के जो डायरेक्टर है उनका नाम है Henry Brandbier Henry Brandbier उनका नाम है जो मेरे ख्याल से बहुत सारे TV सो कर चुके है तो मेरे ख्याल से यह एक TV सो या फिर एक सीरीज Netflix पर आ सकती है ठीक है और अगर मैं हमारे original जो हमारा Sherlock Holmes जो Robert Downey Jr. निपाने है उसके बारे मैं बात करूँ तो वहाँ पर Dexter Fletcher नाम के डायरेक्टर जो बहुत ही popular डायरेक्टर है वो उसको डायरेक्ट कर रहे है ठीक है तो दोनों बहुत ही अलग है और मेरे ख्याल से यह जैसे कि तुम्हें पता है कि जो हमारा Flash है जो हमारे DC Universe का Flash है वो मुवी में आलागे और सेरीज में आलागे वैसे ही यह लोग भी एक सेरीज बनाना चाहते Ilona Holmes की और भाई हमारा Sherlock Holmes की जो मुवी है वो तो हमारी Continues रहने वाली है जो 2021 में आने वाली है Sherlock Holmes 3 So guys I hope so आपको थोड़ा बहुत overview मिल चुका होगा Ilona Holmes के बारे मेरी महनत पसंद आई है तो यार सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरी लेटेस से लेटेस वीडियो आप तक पहुंच सके और guys कमेट करना मत भूलना कि आपको ये वीडियो कैसा लागा So guys मिलते को नए वीडियो में और एकने review और एकने explanation के साथ तब तक के लिए अलवीदा